अपने से ताकतवर दुश्मन को चेड़ना अपनी तबाही को नियोता देना है लेकिन एरान लगातार अमारिका को उक्सा रहा है एरान ने अब अमारिका पर बहुत बड़ा हमला कर दिया है इस हमले के बाद अमारिका एक बड़े मिशन की तैयारी में लगा हुआ है और उसक पुतिन ने जिस दिन रूस के राश्च्ट्रपती पद की शपत ली थी, ठीक उसी दिन पुतिन ने एक और शपत भी ली थी ये शपत थी, अमेरिका का विनाश वो अमेरिका जिसने सोवियत संग जैसे बड़े और विशाल देश के टुकड़े टुकड़े कर दिये उसी विशाल देश में पैदा हुए पुतिन ने अपनी आँखों के सामने अपने देश को बढ़ते और बिखरते, तबाह और बर्बाद होते हुए देखा ये दर्द और तकलीफ पुतिन जैसे राश्रवादी लीडर की आँखों में आज भी नजर आती है और इसी लिए पुतिन ने एक सपना देखा, एक कसम खाई कि अमेरिका का भी वही हाल करेंगे जो सोवियत संग का हुआ था यानि जैसे को तैसा जवाब देंगे और पुतिन ने अपने इस सपने को साकार करने के लिए अपना एक जिगरी दोस्त चुना है जिसका नाम है इरान इरान भी पहले से अमेरिका का सताया हुआ है और चानक के नीथी के मताबिक दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है और इसी कूटनीती पर चलते हुए रूस इरान की हर वो मदद कर रहा है जिससे अमेरिका का विनाश हो सके और ये विनाश भी शुरू हो चुका है इरान ने अमेरिका पर 24 घंटे के अंदर दो बड़े हमले किये इस हमले में अमेरिका के एक कॉंट्रेक्टर की मौत हो गई है और अमेरिका के पांच सैनिक घायल हो गए आखिर कैसे पुतिन ने इरान को शाबासी देकर अमेरिका पर हमला करवाया आखिर इरान ने कौन से ड्रोन से हमला किया कि अमेरिका का माना हुआ एर डिफेंस भी फेल हो गया आखिर इरान ने कैसे स्टेल्ट ड्रोन बना लिये हैं जो अमेरिका के रेडार को भी चक्तमा देने में काम्याब हो गए है आखिर क्यों वार रूम के अंदर अमेरिका के राष्टबदी जो बाइडन काफी परिशान और बेचयं देख रहे हैं इन सब सवालों का जवाब हम आपको देने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका पर किये 23 मार्च को इरान के एक ड्रोन ने सीरिया के अंदर नौर्थीस्ट हिस्से में कोनों को में एक एर स्ट्राइक की इसी हमले में अमेरिका का एक कॉंट्रेक्टर मारा किया 45 मिनट के अंदर इरान ने दो हमले कर दिये पहला हमला रात 10 बज कर 49 मिनट पर किया और दूसरा हमला रात 11 बच कर 23 मिनट पर किया और इसके बाद अगले दिन 24 मार्च को इरान ने ड्रोन्स हमलों और एर स्ट्राइक्स की जड़ी लगा दी और अमेरिका का बेज पूरी तरह से काप गया अमेरिका के कई सैनिक बुरी तरह घायल हो गए लेकिन हर किसी के मन में सबसे बड़ा सवाल ये ओठ रहा है कि आखिर इरान ये सफल हमला कैसे कर सका दुनिया के जिस भी कोने में अमेरिका का बेस होता है और अमेरिका के सैनिक होते हैं कोई एर स्ट्राइक सफल नहीं हो सकती है क्योंकि वहाँ पर अमेरिका अपने सैनिकों की जान के हिफाज़त के लिए बैतरीन एर डिफेंस सिस्टम लगाता है लेकिन आखिर कैसी इरान ने अमेरिका के एर डिफेंस को फेल कर दिया अमेरिका ने सीरिया में अपने एर बेस में शोराड एर डिफेंस सिस्टम लगाया हूँ है जादा तर जब अमेरिका के एयर डिफेंस सिस्टम की बात आती है तो लोकों को Patriot और Nessoms के बारे में जरूर याद आता है लेकिन अमेरिका का ये Air Defense शोराड भी अमेरिका की वायू रक्षा प्रणाली में एहम भूमी का अदा करता है जरा देखिए शोराड से निकलने वाली मिसाइलें कैसे launcher से बाहर निकल कर दुश्मन की ballistic missile प्रोन या फिर fighter jets पर हमला करके उनको नस्तो नाबूत करने की क्षमता रखती है शोराड एयर डिफेंस अपने launcherों से जो मिसाइलें लाँच करता है वो cruise missile को नश्ट करने में भी माहिर होती है अमेरिका के सैनिकों के हिफाज़त के लिए सीरिया में इस रक्षा प्रणाली की तैनाती 2021 के फरवरी महीने में की गई थी इसमें एक समय में च्यार राउंड फायर होते है अमेरिका ने रूस के खतरनाग drone attack का मुकाबला करने के लिए योक्रेन को भी एर डिफेंस सिस्टम सौपा है इसके अलावा स्वीडन और नॉर्वे भी इससे एर डिफेंस सिस्टम का इस्तिमाल करते है अमेरिका के एर डिफेंस में भारी चूप की वज़़े से अमेरिका की कई सैनिक घायल हो गये और एक नागरीक भी मारा किया, लेकिन अमेरिका की अकबार अपने देश की छवी का बचाओ करने में जुढे हो है The New York Times ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि हमले के समय नाटो गट बंधन के एर बेस की प्रात्वीक वायू रक्षा प्रणाली पूरी तरह से चालू नहीं थी अमेरिका के अकपारों की ये प्रतिक्रिया हास्यासपद और पूरी तरह से हैरान करने वाली है अगर एर डिफेंस सिस्टम सही समय पर चालू ही नहीं हो पाए तो ऐसे एर डिफेंस सिस्टम से क्या फाइदा है ये अमेरिका की बहुत भारी चूक है आईए जरा एक नजर तोड़ाते हैं कि आखिर इरान के वो कौन से ड्रोन हैं जिन्होंने योक्रेन के अंदर भी भारी तबाही मचाई और अमेरिका की नाक में भी दम करके रखा है इसमें तीन ड्रोन शामिल रहे जिसमें मोहाजर 6, शाहिद 129, शाहिद 191 ड्रोन शामिल है ये ड्रोन सर्विलांस के साथ दुश्मन पर बंप गिराने का काम कर सकते हैं इरान का ड्रोन शाहिद 191 अपने डिजाइन की वज़े से काफी खतरनाक माना जाता है शाहिद 191 ड्रोन की लंबाई 2.7 मीटर विंग स्पैन 7.31 मीटर होती है शाहिद 191 ड्रोन 350 किलो मेटर प्रती घंटे की रफतार से उडान भर सकता है इसकी ओपरेशनल रेंज 1500 किलो मेटर है टारगेट को तबाह करने के लिए 100 किलो के दो बम ले जा सकता है ये कुल 500 किलो वजन के साथ उडान भर सकता है शाहिद 191 ड्रोन 25,000 फीट की उचाई तक उड़ सकता है शाहिद 191 ड्रोन 4.5 घंटे तक उड़ सकता है दोनिया इरान की ड्रोन टेक्नलोजी देखकर हैरान है तो रूस के राश्टोपती व्लाद में पोतन तो इरान की ड्रोन पावर के मुरीद बन चुके है दरसल ये तो इरान के बदले की शुरुवात है इरान एक बदले की आग में चल रहा है ये तस्वीर देखिए जो जनवरी 2020 में पूरी दुनिया में चर्चा का विशय बन गई थी जब इरान के सुप्रीम लीडर अली खामेनी की आँखों में आसू थे और जब इरान के प्रधान मंत्री भी आसू बहा रहे थे ये तस्वीर उस घटना के बाद की है जब अमेरिका ने हेल फायर मिसाइल से जनरल कासम सुलिमानी की हथ्या कर दी थी तब से आज तक इरान के सुप्रीम लीडर बदले की आग में चल रहे है रूस की सरपरस्ती में इरान, अमेरिका और एजरैल पर हमले की पूरी तैयारी कर रहा है अब एक कुछ वक्त पहले ही इरान के सरकारी टेलिविजन ने एक खतरनाक क्रूज मिसाइल के परीक्षन की तस्वीरें भी जारी कर दी थी इतना ही नहीं, साल 2022 के नवंबर के महीने में भी एरान ने हाईपरसोनिक बलेस्टिक मिसाइल के परीक्षन का दावा किया था तरसल एरान ने तब भी ये दावा किया था कि ये हाईपरसोनिक मिसाइल ऐसी है जो किसी भी एर डिफेंस को भेच सकती है चान्ग औरन अफ़नोते हो सेल कि दुमानाеля कम तेंड भी में डशफ़ करते है। गजक दो और अरओन सामानाइगWe b anything the KWeb प्रिए कर दोणों कि उर्फान दोपनिकि सो कशो करता है。 वी समाने दोए रहा है श्रगवार ज़तातन करता है। थ्मरों किर दोए दोए शेले हम वह दो cohort दोए. मुर्फशना प्ल Clems, भी सामनाना हो दोए हो जैन прис Atunik, इन पूशक जदीद जुम्हुरी एस्वामिय एरान अजने उन्हा उहूर में कने वा फिक्ष में में कना तो जहास सादेबर एरान की हिम्मत इतनी बढ़ चुकी है कि वो अमेरिका के पूरो राज़्टपादी डोनल्ड ट्रम्प और पूरो विदेश मंत्री माईक पूम्पियो को भी जान से मारमें कि धमकी दे चुका है मिडल इस्ट में अमेरिका का सबसे बढ़ा रणितिक दोस्त तो इसरैल है और इसरैल को भी इरान ने टारंगेट पर ले रखा है इस्राइल के लिए सबसे बड़ी चिंता का सबब ये क्रूज मिसाइल बनी हुई है क्योंकि ये 1650 किलो मीटर तक वार कर सकती है जबकि इरान के वेस्टन बॉर्डर के पास मौजूद शहर खुर्रमाबाद से इस्राइल की राजधानी जेरुशलम की दूरी सिर्फ और सिर्फ 1520 किलो मीटर ही है